और न्यूज़ साइट से अगर आपको लिंक मिल गया ना तो इससे बेहतर हो ही नहीं सकता, इससे बेहतर हो ही नहीं सकता, खासकर उन न्यूज़ साइट से जो ऑलरेडी गूगल न्यूज़ में है। ओके, अगर वहां से लिंक मिल गया आपको तो उससे बेहतर हो ही नहीं सकता। तो प्रेस रिलीज अगर आपको करवाना है तो साढ़े तीन हजार रुपये अप्रॉक्स लग जाता है, आप कह सकते हैं अप्रॉक्स फिफ्टी डॉलर्स। नहीं Praveen ji, press release unrelated site link नहीं है, क्योंकि न्यूज साइट जो होती है वो कोई भी, कोई भी आर्टिकल डाल सकते हैं, कोई उसमें भी कैटेगरीज वो सेट किए रहते हैं। न्यूज साइट में आप खोलिए कोई, वहाँ पे भी ऑप्शन आता है एंटरटेनमेंट और टेक्नोलॉजी, ऐसे ऐसे ऑप्शन आता है। एनडीटीवी की साइट खोलिए, एनडीटीवी हर क्षेत्र में काम करता है, तो न्यूज साइट जो होती है हर कैटेगरी उसका होता है, तो वो उस कैटेगरी में ही डालते हैं, ठीक है। और अगर वो नहीं भी डालते उस कैटेगरी में, एज ए न्यूज़ पब्लिश करते हैं, तो न्यूज़ तो कॉमन चीज़ है ना, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर गूगल न्यूज़ में है तो गूगल समझता है कि हाँ ये न्यूज़ साइट है, इस ये कोई अनरिलेवेंसी नहीं है, और इससे बहुत बूस्ट होता है, बहुत ज़्यादा बूस्ट होता है लिंक। आपकी साइट का जो कहते हैं ना अथॉरिटी, वो भी बहुत तेज़ी से बूस्ट होता है, बहुत तेज़ी से। और प्रेस रिलीज का अगर आ, हम लोग का बजट तो साढ़े तीन हज़ार मिनिमम, और इसका जाता है लगभग पंद्रह बीस तीस हज़ार तक, पंद्रह बीस तीस हज़ार तक अगर आपको अच्छा प्रेस रिलीज करवाना है। अगर आपको जैसे मान लीजिए अपने वेबसाइट पे टैग लगाना है, featured in ABC news, featured in NBC news, है ना, ये कितना बढ़िया इम्पैक्ट देगा आपके व्यूअर्स को अगर आप ऐसा करेंगे, भाई हम एनबीसी न्यूज़ में फीचर हुए, हम एबीसी न्यूज़ में फीचर हुए। और बड़ी बड़ी न्यूज़ साइट्स जो कि साढ़े तीन हज़ार में, साढ़े तीन हज़ार में आपको कम से कम आ, कह सकते हैं कि दस बड़ी न्यूज़ साइट से और आ, आप कह सकते हैं कि अराउंड टू हंड्रेड छोटी न्यूज़ साइट से आपको लिंक मिलेगा जो कि गूगल में इंडेक्स होंगे। लिंक क्या मिलेगा, आप कह सकते हैं कि आ, एक पोस्ट आपके लिए लिखा जाएगा, सब पे लिंक नहीं देते, कुछ पे देते हैं, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा लिंक बनेगा तो ये ब्लैक हैट SEO हो जाएगा, ठीक है। तो वो कुछ आप कह सकते हैं कि भाई कुछ पे लिंक बनाओ, कुछ पे मत बनाओ। तो प्रेस रिलीज यही काम आता है। अगर आपने प्रेस रिलीज एक बार करवा दिया, आपकी साइट की रैंकिंग इंस्टेंट बूस्ट होगा, I can guarantee. तो प्रेस रिलीज बहुत इंपॉर्टेंट है। एडवांस SEO में हम लोग और जानेंगे कि प्रेस रिलीज क्या होता है और कैसे हम लोग इसे काम में ले सकते हैं, और साढ़े तीन हज़ार रुपये या फिर उससे थोड़ा सा कम में हम लोग कैसे प्रेस रिलीज बना सकते हैं। और अगर आपको प्रेस रिलीज लिखना आता है, अगर आपको प्रेस रिलीज लिखना आता है, अगर आप सीख सकते हैं प्रेस रिलीज लिखना, तो आप लगभग दो हज़ार में भी प्रेस रिलीज करवा सकते हैं। ये अच्छी बात है ना। Off site factors, anchor text links. Anchor text link यानी Anchor text links helps but use of too much will hurt your ranking. Anchor text links are great if 100% natural. जैसे मैंने आपको पहले बताया कि जो आपके लिंक्स होने चाहिए उसमें डाइवर्सिटी होनी चाहिए, एक ही तरह के लिंक नहीं होने चाहिए। जैसे कोई मेक मनी ऑनलाइन पे क्लिक करे, मेक मनी ऑनलाइन बार बार क्लिक करे तो ये एंकर टेक्स्ट सेम ही हो जाएगा, बार बार उसी पे आप लिंक बना रहे हो। तो गूगल सर्च करेगा कि आप कहीं कोई ऐसा वेबसाइट से पैसा उसे दे के आप लिंक तो नहीं बनवा रहे हैं उस आर्टिकल को रैंक कराने के लिए। तो आपको एक ही एंकर टेक्स्ट नहीं रखना है, आपको कई anchor text link diversity maintain करके चलना होगा। Make money online in 2019, make money online for student, ऐसे ऐसे आप लगाएँगे ना तो फिर बहुत ही अच्छा होगा, तो फिर बहुत ही अच्छा होगा। एंकर टेक्स्ट लिंक्स यानी किसी कीवर्ड पे लिंक हो। ओके, हैक्ड साइट, देखिए मैं आपको बता दूँ कि कितने लोगों को पता है सर्च इंजन लैंड जब हैक हुई थी तो वो आउटरैंक हो गई थी गूगल में within seconds, within seconds. Search engine land जो कि बहुत ही बड़ी साइट है, विद इन सेकेंड गूगल में उसकी पूरी साइट, पूरी साइट डी इंडेक्स हो गई थी, पूरी साइट, पूरी की पूरी साइट। कितने लोगों को पता था? टाइप आई, जिसको नहीं पता था type N. Okay, voice issue है, कोई बात नहीं, अब आ रहा होगा क्लियर, ठीक है। काफी लोगों ने लिखा है एन, यानी उनको पता नहीं था कि सर्च इंजन लैंड जब हैक हुई थी तो पूरा site within seconds, within seconds पूरी साइट डी इंडेक्स हो गई थी गूगल से। तो देखिए अगर आपकी साइट हैक हो जाती है, आपकी हाई, वो क्या बोलते हैं, साइट की सिक्योरिटी आपका फर्स्ट प्रायोरिटी होना चाहिए। कुछ प्लगइन्स हैं उसे आप लगा सकते हैं, जैसे ये वाली प्लगइन इसे आप लगा सकते हैं और ये काफ़ी अच्छी प्लगइन है, इसका पेड भी आता है, पंद्रह बीस हज़ार रुपये पर मंथ लगता है, लेकिन बहुत ही सही प्लगइन है। इसका पेड में मैं, मैं लेने वाला हूँ। डब्ल्यू पी बिगिनर आपने नाम सुना होगा, W P beginner dot com. Okay, ये साइट, ये स्कूरी नाम की जो प्लगइन है, सुकुरी, <laughs> यही यूज करती है। उनका हैक नहीं होता, उनके साइट कभी हैक नहीं होता। तो ये पंद्रह बीस हज़ार रुपये में पंद्रह हज़ार रुपये अप्रॉक्स इसका प्राइस पड़ता है, जो कि काफ़ी अफोर्डेबल है। अगर हम लोग बात करें कि आपको एक साल का प्रोटेक्शन देगा, अगर आपकी साइट हैक भी हो गई तो वो कवर करेगा, सब कुछ काम वो करेगा, वो हैक की एक तरीके से गारंटी लेगा, आपकी साइट हैक नहीं होगी। तो ये पंद्रह हज़ार रुपये में अगर आपका पूरा पैसा बच जा रहा है तो काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि हैकिंग का बहुत इशू आ गया आजकल। तो देखिए सर्च इंजन लैंड एक बार क्या हुआ था, हैक हो गई और विद इन सेकेंड पूरा सर्च इंजन लैंड का पूरा डाटा गूगल से उड़ गया। लेकिन अच्छी बात क्या है, गूगल गूगल का अच्छी बात क्या है कि इसका एल्गोरिथम कुछ इस तरह डिजाइन है कि जैसे ही साइट वापस आई, जैसे ही साइट रिकवर हुई, इसका सारा डाटा वापस जहाँ पे था वहीं पे आ गया। ये काफी आश्चर्य, मतलब अजीब बात थी कि पता नहीं कैसे पूरी साइट एक बार डी इंडेक्स होती है, उसके बाद तुरंत कैसे वहीं पे आ जाती है, ये अजीब बात है, लेकिन ये हो चुका है। तो गूगल के एल्गोरिथम्स को सैल्यूट।
पेंगुइन्स हो। <laughs> अगर आपकी साइड में पेंगुइन है, पेंगुइन लगा है, मतलब पेंगुइन से आप हिट हुए हैं, तो आप कह लीजिए आप आपकी साइट की रैंकिंग हमेशा स्लो नीचे होगी, बहुत नीचे होगी हमेशा, ठीक है। आपके स्पैम स्कोर बढ़ गया है, स्पैम स्कोर आप चेक कर सकते हैं, बहुत सारी साइट्स हैं जैसे मैजेस्टिक, मैजेस्टिक, यहाँ से अपना स्पैम स्कोर चेक कर सकते हैं। अगर आपका स्पैम स्कोर काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है, अगर आपका स्पैम स्कोर काफ़ी ज़्यादा है, हाँ भाई मैंने हिंदी हेल्प पे भी देखा है, ये हैकिंग पे, हैकिंग पे भी गूगल है। जी हाँ, जी हाँ, ऑब्वियसली। तो अगर आपकी साइट पे बहुत ज़्यादा लिंक बन रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि पेंगुइन से आप हिट होंगे, और जब आप पेंगुइन से हिट होंगे तो आपको तुरंत कोई मैनुअल एक्शन नहीं लेगा, पहले आपकी साइट की रैंकिंग धीमे धीमे और कम होगी। एक तरीके से आपको हल्का हल्का वार्निंग आएगी कि आप अपने लिंक्स जो है डिसेबल कीजिए। ओके, और सबसे अच्छी बात बताएँ लिंक बिल्डिंग की, आप लिंक बिल्डिंग कीजिए, ठीक है, आप लिंक बिल्डिंग कर सकते हैं, थोड़ा एडवांस इसकी हम बात करेंगे, अभी कमेंट करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो site that hit by penguin appear less in the search result, stay stay from penguin, don't build links to, मतलब don't build two links very often. बहुत ही जल्दी जल्दी, आज मैंने चालीस लिंक बनाए, कल पचास बनाते हैं, फिर परसों दस, ठीक है, आज मैंने चालीस बनाया, परसों कल पचास, परसों दस, मतलब आपका लिंक बन रहा है। लेकिन आप एक चीज और ध्यान दीजिए, जो लिंक वेलोसिटी है उसका ग्राफ गिर गया, मतलब आपके पास पैसा खत्म हो गया लिंक बनाने का, ठीक है। ऐसे काम नहीं होता। अगर आपकी साइट पॉपुलर है तो अपने आप लिंक वेलोसिटी होनी चाहिए उसमें, मतलब आपका आज दो लिंक बन रहा है तो कल भी दो लिंक बनना चाहिए, परसों तीन लिंक, ऐसे ग्राफ ऊपर ऊपर की तरफ जाना चाहिए। तो ये कुछ पैटर्न्स हैं, गूगल इसे मैच कर लेता है कि आपकी साइट का लिंक नेचुरल है या नहीं। अगर आपकी साइट पे आज दो लिंक बन रहे हैं, कल दो नहीं बने तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर ऐसा हो रहा है लगातार कि एक महीने लगातार तक आपकी साइट पे दो दो लिंक, चार चार लिंक बने, उसके बाद बनना बंद हो गए, इसका मतलब वो सब लिंक जो थे अननेचुरल थे और आपने कहीं से बनाया है। फिर आपकी जिम्मेदारी कि एक लिंक वेलोसिटी मेंटेन करके रखें, लिंक वेलोसिटी का ग्राफ हमेशा ऊपर तक जाना चाहिए। ओके, आप देख लें नील पटेल के साइट जाके आर एफ में या फिर किसी भी कोई popular site, search engine journal, search engine land, अगर आर एफ में देखेंगे तो एक लिंक वेलोसिटी होता है, वो हमेशा ग्राफ उनका ऊपर तरफ रहता है और वो काफी लिंक बिल्डिंग कैंपेन चलाते हैं, इसीलिए। ओके, तो यहाँ तक सबको समझ में आया टाइप आई? अगर आपको समझ में आया तो type I. Great great. Okay, voice lag हो रहा है, वॉइस लैग हो रहा है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप रिकॉर्डिंग देखेंगे आपको सब समझ में आएगा। थोड़ा सा वॉइस लैग हो रहा है।
ओके उमेर जी आप बताइए, आपको क्या नहीं समझ में आया? उमेर जी आप बताइए।
भाई ये पेंगुइन शो।
पेंगुइन शो यानी यही होता है, पेंगुइन शो सिर्फ एक नाम दिया गया है पेंगुइन शो यानी अगर आप बहुत तेजी से लिंक बिल्डिंग कर रहे हैं, कहीं से लिंक बाय कर लिए हैं, ठीक है, कोई स्ट्रेटजी नहीं है कुछ, आपने डायरेक्ट लिंक बाय किया कहीं से, उसके बाद आपका लिंक बिल्डिंग ऑप्शन बंद हो गया तुरंत, इसका मतलब आप अननेचुरल लिंक बनाते हैं, कुछ ऐसे सिग्नल हो जाते हैं, आप कहीं ना कहीं पकड़े जाएंगे कुछ गलत कर रहे हैं, ठीक है।
हाँ हाँ। जी। हाँ।
तो उस पर क्या होता है, अगर आप बहुत ज़्यादा लिंक बिल्डिंग कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा कंटेंट का मैं लिंक बिल्डिंग उसकी कहीं ज़्यादा है, तो आप पेंगुइन के द्वारा हिट किए जाएंगे। आप Google Search कंसोल में भी डाटा दिखाएगा कि आपकी साइट हिट हुई है, और उसके बाद आपका जो साइट की रैंकिंग धीमे धीमे घट जाएगी, एकदम ग्राफ आपके साइट के गिर जाएगा।
ओके।
उसके बाद आप फिक्स करेंगे, जब तक, हाँ जब तक फिक्स नहीं करेंगे तब तक वो दोबारा वापस नहीं आएगा।
जी।
फिक्स भी कर सकते हैं, फिक्स का भी अपना अपना तरीका है कैसे फिक्स करना है, ठीक है।
ओके।
Okay let's start next, on page ranking factor. एक ऑन साइट रैंकिंग फैक्टर हो गया, एक ऑफ साइट रैंकिंग फैक्टर हो गया, और अब है on page ranking factor. Okay, are you ready? Are you ready for this? Type I. If you are ready, type I. Okay, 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 great, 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 great. I, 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 I. Okay, great. On page ranking factor. The on page ranking factors are keyword in title. देखिए जो आपका टारगेट कीवर्ड है, आप ध्यान से देखिए, जो लोग न्यू है वो तो एकदम ध्यान से देख लें, बहुत ही ध्यान से, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मिस हुआ तो फ्यूचर में आप बहुत कुछ मिस कर सकते हैं, तो आप ध्यान से देखें। जो लोग न्यू है एकदम फोकस हो जाए। और देखिए आप कोई आर्टिकल लिख रहे हैं तो आपका जो मेन कीवर्ड है जिसपे आप रैंक कराना चाह रहे हैं गूगल में, ठीक है, वो कीवर्ड टाइटल में भी होना चाहिए। मान लीजिए हम रैंक करना चाह रहे हैं मेक मनी ऑनलाइन, तो हमारे टाइटल में भी होना चाहिए how to make money online. तो मैं डिस्कनेक्ट हो गया था ड्यू टू इंटरनेट कनेक्शन थोड़ा सा पुअर हो गया, पता नहीं क्यों यहाँ पे। ओके, तो क्या आवाज आ रही है? बता सकते हैं आप लोग, आवाज आ रही है? टाइप आई। अगर आपको आवाज आ रही है तो टाइप आई।
ओके क्लियर नहीं आ रही है है ना? ओके चलिए हम लोग कंटिन्यू रखते हैं इसको। Just a minute just a minute just a minute just a minute okay अब क्लियर आ रही होगी थोड़ा। हम्म हम्म। जस्ट वन मोर मिनट हाँ तो आपके आपका जो मेन टॉपिक है वो कीवर्ड जो है वो टाइटल में भी होना चाहिए। फॉर फॉर एग्जांपल मान लीजिए मेक मनी ऑनलाइन ठीक है? मेक मनी ऑनलाइन आप लिख रहे हैं how to make money online तो मेन आपका कीवर्ड क्या है? मेक मनी ऑनलाइन ठीक है? मेन आपका कीवर्ड है मेक मनी ऑनलाइन तो आपका टाइटल कुछ ऐसे होना चाहिए। मान लीजिए आपका कीवर्ड है मेक मनी ऑनलाइन तो आपका टाइटल कुछ ऐसे हो सकता है। How to make money in 2019 तो इसमें आपका मेक मनी वाला कीवर्ड आ गया, लेकिन मेक मनी ऑनलाइन नहीं आया अभी। तो अच्छा टाइटल क्या होगा? How to make money online in 2019 ठीक है? अब आपका जो मेन कीवर्ड है, वो टाइटल में दिख रहा है। इसका मतलब अब ठीक है। ओके अब ठीक है। क्या अब आवाज़ क्लियर आ रही है? ओके ओके कैसे अच्छा टाइटल लिखते हैं वो हम बाद में बात करेंगे। ओके पीयूष जी, कैसे अच्छा टाइटल लिखते हैं हम लोग बाद में बात करेंगे। पहले हम लोग डाउट क्लियर कर लेते हैं कि कैसे मतलब जो कीवर्ड है वो टाइटल में होना चाहिए। हम लोग स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं ना। ओके तो आप कितने लोग समझ गए कि जो हमारा जो मेन कीवर्ड है वो टाइटल में होना चाहिए टाइप आई कितने लोग समझ गए? ओके मैं सबका आई चाहता हूँ। ओके ठीक है। तो कीवर्ड इन टाइटल हो गया। लेंथ ऑफ़ द कंटेंट देखिए, मैंने पहले बता दिया कि आजकल कोई छोटा मोटा इंफॉर्मेशन नहीं लेना चाहता है, ठीक है? आजकल कोई छोटा मोटा इंफॉर्मेशन नहीं लेना चाहता है। तो मेक श्योर मेक श्योर आपका जो लेंथ हो, कम से कम 2000 वर्ड का हो 2000 वर्ड्स का हो ओके 2000 वर्ड का कंटेंट रहेगा तो उसमें कुछ दम रहेगा ओके तो ये भी एक रैंकिंग फैक्टर है। ये देखा गया कि अगर एवरेज मैंने आपको पहले बताया था एवरेज अप्रॉक्स 1900 वर्ड्स के होते हैं, जो टॉप पे जो टॉप पे रैंक होते हैं वेबसाइट्स जो ब्लॉग्स वो एवरेज उनका जो कीवर्ड का क्या बोल सकते हैं हम लोग, उनका लेंथ होता है आर्टिकल का, वो एवरेज 1900 वर्ड्स होता है। तो आपको 2000 वर्ड मैंडेटरी आपको लिखना ही लिखना है। ओके 2000 वर्ड आप मान के चलिए। अगर आपने बहुत ही अच्छा कीवर्ड रिसर्च कर दिया था 1000 चलेगा, लेकिन आप प्राइमरी मान के चलिए कि 2000 वर्ड का आपको कंटेंट लिखना ही लिखना है।
क्योंकि देखिए आजकल कंपटीशन भी बढ़ गया है ना तो आपको टू थाउज़ेंड नहीं लिखेंगे तो आपका काम नहीं चलने वाला इतना आसानी से। तो पहला था कीवर्ड इन टाइटल दूसरा कि लेंथ ऑफ़ कंटेंट जो है वो अप्रॉक्स टू थाउज़ेंड वर्ड हमारा होना चाहिए। उसके बाद हमारा आता है keyword in H one tag ठीक है? Keyword in H one tag का मतलब कितने लोग समझ रहे हैं? Keyword in H one tag जी देखिए एच वन टैग यानी जो मेन हेडिंग होती है, जो आप टाइटल लिखते हैं ना, उसी को हम लोग एच वन टैग कहते हैं। हाँ जी हाँ जो मेन आप टाइटल लिखते हैं ना, उसी को हम लोग एच वन टैग कहते हैं। यानी कीवर्ड इन टाइटल अगर आप करते हैं तो एच वन टैग अपने आप कीवर्ड उसमें आ जाएगा, ठीक है? इसका मतलब कि अगर आप टाइटल जो आपका टाइटल है, जो आप वर्डप्रेस में टाइटल सेट करते हैं तो वही वही आपका एच वन टैग होता है। सब हेडिंग जो होता है, वो एच टू टैग होता है। तो आप एच वन टैग में अपना कीवर्ड ज़रूर रखें, यानी टाइटल में अपना कीवर्ड ज़रूर रखें। यहाँ पे हमने ये सीख लिया। इसका मेन मकसद ये था कि आपको एच वन टैग और टाइटल में डिफरेंस बताना कि वो दोनों लगभग सेम ही होता है। Keyword density not too much important ठीक है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप इग्नोर भी नहीं कर सकते, ठीक है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप इग्नोर इग्नोर भी नहीं कर सकते। ओके प्रवीण जी, आप एच वन टैग का मतलब आप समझाते हैं। एच वन टैग यानी जो मेन हेडिंग का होता है, अगर आप वर्डप्रेस में वर्डप्रेस यानी जो आप ब्लॉग पोस्ट लिखते हैं ना, जो आप ब्लॉग पोस्ट लिखते हैं ना तो जो आप टाइटल लिखते हैं वही एच वन टैग होता है। उसके बाद जो सब हेडिंग होता है उसे हम लोग एच टू टैग कहते हैं। उससे भी छोटी हेडिंग एच थ्री टैग कहते हैं। उससे भी छोटी हेडिंग एच फोर टैग कहते हैं। तो आपका जो कीवर्ड है ना, वो एच वन टैग यानी टाइटल में भी होना चाहिए, वो एच टू टैग में भी होना चाहिए, ठीक है? अभी वो आगे भी आएगा। कीवर्ड डेंसिटी कीवर्ड डेंसिटी देखिए, आप बहुत इग्नोर नहीं कर सकते इसको। इसको इग्नोर नहीं किया सकता। अब लोग सोचते हैं कि कीवर्ड डेंसिटी उतना मायने रखता, मानते मायने नहीं रखता, लेकिन आपको कम से कम एटलीस्ट दिमाग में इतना आपको मेंटेन करके चलना है। Zero point five percent to one point five percent इतना आपको मेंटेन करना है। यानी अगर आप, जी हाँ अगर आप हंड्रेड आउट ऑफ़ हंड्रेड में से एक बार, एक या दो बार मैक्सिमम आप अपना कीवर्ड ज़रूर इंसर्ट करिए, जो आपका टारगेट कीवर्ड है। मान लीजिए आप हंड्रेड वर्ड लिख लिए कंटेंट मेक मनी ऑनलाइन के बारे में तो जो मेक मनी ऑनलाइन वर्ड है ना, वो दो बार आना चाहिए उस कंटेंट में, कैसो भी। आप इंसर्ट करना है आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिर से बताते हैं कीवर्ड डेंसिटी का मतलब ये होता है, अगर आप हंड्रेड वर्ड कंटेंट लिखते हैं ना हंड्रेड वर्ड का तो आपका जो मेन टारगेट कीवर्ड है टारगेट कीवर्ड जिससे आप रैंक कराना चाहते हैं फॉर एग्जांपल हमारे केस में मेक मनी ऑनलाइन हम मेक मनी ऑनलाइन के बारे में कंटेंट लिख रहे हैं, मेरा सौ वर्ड हो चुका है। अब सौ वर्ड में मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि दो बार हम एटलीस्ट दो बार make money online make money online कहीं ना कहीं इंसर्ट करें naturally okay naturally okay okay canonical canonical का कितने लोग मतलब समझते हैं? Canonical type I okay Piyush ji समझते हैं।
ओके, देखिए यहाँ पर मैंने पहले ही बता दिया कैनोनिकल का मतलब। सुमंता जी आप देखिए हम लोग पूरा फ्लो में चल रहा है, चिंता मत कीजिए, ठीक है। कैनोनिकल टैग का मतलब यही होता है, आपको बताया गया है कि अगर आप किसी का कंटेंट कॉपी कर रहे हैं, अगर आप किसी का कंटेंट कॉपी कर रहे हैं तो आपकी रैंकिंग डाउन हो जाती है। तो आप कैनोनिकल टैग लगाते हैं तो आपकी रैंकिंग डाउन नहीं होगी। ओके, तो अगर मान लीजिए आपने कैनोनिकल टैग नहीं लगाया, जरूर लगाइए अगर आप किसी कंटेंट कॉपी करते हैं बाय द वे। और हम लोग कब कॉपी कर सकते हैं, मान लीजिए हम एक लैंडिंग पेज बना रहे हैं, एक लैंडिंग पेज जिसमें SEO करने की जरूरत नहीं है, आप ट्रैफिक भेज रहे हैं या फिर ईमेल से या फिर यूट्यूब से या फिर कहीं से भी, जिसमें हमें SEO करने की जरूरत नहीं है। एक लैंडिंग पेज सिंपल जिसमें SEO करने की कोई जरूरत नहीं है, उसमें हम लोग कैनोनिकल टैग इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर मान लीजिए हमें कहीं से कंटेंट कॉपी करना है तो हम लोग सिंपली कॉपी करेंगे इन्फॉर्मेशन और वहाँ पेश कर देंगे, हम लोग का कुछ नहीं जाता है, हमारी साइट की रैंकिंग भी नहीं घटेगी। तो लैंडिंग पेज में लोग कैनोनिकल टैग जरूर लगाते हैं क्योंकि बहुत सारा कंटेंट कॉपी रहता है, बड़ा बड़ा लैंडिंग पेज होता है ना, तो बहुत सारा कंटेंट कॉपी होता है, तो वहाँ पे कैनोनिकल टैग लोग लगाते हैं। आप लोग चेक करेंगे तो आपको पता चलेगा। एल एस आई कीवर्ड्स देखिए आ गया ना Sumanta ji, L S I keyword बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत बहुत ज्यादा important. L S I keyword helps very, okay, L S I keyword help very much to make Google understand your content. ये थोड़ा लैग हो रहा है वॉइस, है ना, मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि यहाँ पे एक मैसेज है your internet connection is unstable. Okay <laughs> कोई बात नहीं। L S I keywords, L S I keywords होता है उसे गूगल आपका कंटेंट समझता है। एल एस आई कीवर्ड्स का मतलब कितने लोग जानते हैं, टाइप आई, ये बताया गया है टाइप आई, मैं कहीं से भी पूछ सकता हूँ। ओहो, अनवर जी नहीं जानते, अनवर जी से ही पूछते हैं। ओके अनवर जी आप बताइए, अनवर जी आप बताइए एल एस आई कीवर्ड्स आपको क्यों नहीं पता, वो तो बताया गया है ना। अनवर जी रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं। <laughs> ओके पीयूष जी आप बताइए एल एस आई कीवर्ड्स क्या होता है, एक बार एक्सप्लेन कर दीजिए जल्दी से ताकि जो ऑडियंस है वो समझ जाए थोड़ा, जितने लोग देखें थोड़ा समझ जाए जल्दी से।
हेलो।
हाँ हाँ बोलिए जल्दी से।
हाँ हाँ वही। हाँ, मतलब एलएसआई कीवर्ड क्या होता है अपना जो भी मेन कीवर्ड रहता है उससे रिलेटेड जो कीवर्ड रहते हैं वो एलएसआई कीवर्ड होते हैं जैसे कि हाँ हाँ।
हाँ रिलेटेड सिमिलर, आपके साथ रिलेटेड सिमिलर है ना। तो हम लोग ओके मिलते हैं हम लोग कल, तब तक के लिए good bye to all of you.